नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका Employments Point में। आज हम बात करने वाले हैं Indian Navy ने जो भर्ती निकाली है डबल ए और एसएसआर यानी आर्टिफिशियल अप्रेंटिस और सीनियर सेकेंडरी रिक्रूट की वैकेंसी आ चुकी है फरवरी 2022 बैच के लिए। ये कोर्स आपका शुरू हो जाएगा, training आपकी शुरू हो जाएगी फरवरी 2022 में और इस भर्ती के लिए फॉर्म निकल चुके हैं। ट्वेल्थ पास आप होने चाहिए और वैकेंसी आई है 2500, यानी ढाई हज़ार वैकेंसी आपके लिए आ चुकी है। 500 है डबल ए की, एसएसआर की आई है 2000। आज हम आपको इस भर्ती के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं, चलिए शुरू करते हैं। तो विज्ञप्ति जारी की है Indian Navy ने डबल ए और एसएसआर के लिए और फरवरी 2022 में आपका कोर्स शुरू हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले एक बात हम आपको बता देते हैं, इस भर्ती में सिर्फ Unmarried Male कैंडिडेट ही अप्लाई कर पाएंगे, यानी वो कैंडिडेट जो अनमैरिड है वही अप्लाई कर पाएंगे, जिनकी शादी हो चुकी है या फिर जो महिला कैंडिडेट है वो पात्र नहीं है। डबल ए की वैकेंसी 500 आई है, एसएसआर की आई है 2000 और इसके लिए आपका selection written exam, physical fitness test, medical के थ्रू रहने वाला है। अब बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो डबल ए यानी आर्टिफिशियल अप्रेंटिस के लिए आपने ट्वेल्थ पास कर रखा हो और आपके मैथ और फिजिक्स में साथ ही Chemistry/Biology या Computer Science में 60% मार्क्स होने चाहिए एग्रीगेट, यानी मैथ, फिजिक्स और तीसरा जो सब्जेक्ट है वो आपका Chemistry हो, चाहे बायोलॉजी हो, चाहे Computer Science हो, इन तीनों में मिला के आपके ओवरऑल 60% मार्क्स होने चाहिए। एसएसआर की बात करें तो आप ट्वेल्थ पास हो मैथ और फिजिक्स के साथ, साथ ही एक सब्जेक्ट के रूप में आपने Chemistry/Biology या फिर Computer Science पढ़ा हो। तो आप समझ गए होंगे क्वालिफिकेशन क्या है। डबल ए के लिए आपके पीसीएम में 60% होने चाहिए, वहीं एसएसआर के लिए सिर्फ आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए पीसीएम के साथ। एज लिमिट की बात करें तो 1 फरवरी 2002 से लेके 31 जनवरी 2005 के बीच में जन्मे कैंडिडेट को अप्लाई करने का मौका मिल रहा है। तो अगर आपका जन्म 1 फरवरी 2002 के बाद और 31 जनवरी 2005 के पहले हुआ है, आप एलिजिबल हैं, दोनों डेट इसमें शामिल हैं। बात कर लेते हैं आपको सैलरी कितनी मिलने वाली है। तो training के दौरान आपको चौदह हज़ार छः सौ रुपये महीने मिलेंगे। जब आपकी training कंप्लीट हो जाएगी तो आपको लेवल थ्री में रखा जाएगा। इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर सौ वाले ग्रेड में आपको रखेंगे और मिलिट्री सर्विस पे आपको पाँच हज़ार दो सौ रुपये महीने भी मिलेगी। प्रमोशन की बात करें तो आपके पास मास्टर चीफ पेटी ऑफिसर तक जाने का मौका होगा और अगर आप निर्धारित योग्यता रखते हैं, साथ ही आप लगातार ट्राई करते रहते हैं तो आप कमीशन ऑफिसर भी बन सकते हैं। जब आप training में होंगे, training के दौरान और उसके बाद आपको बुक्स से रीडिंग मटेरियल, यूनिफॉर्म, फूड एकोमोडेशन ये सब फ्री मिलेगा और आपका 50 लाख का बीमा भी रहेगा। बात कर लेते हैं सिलेक्शन क्राइटेरिया की। कोविड नाइन्टीन के प्रिकॉशन की वजह से लगभग 10,000 कैंडिडेट को ही बुलाया जाएगा रिटन एग्जाम और पीएफटी के लिए, यानी आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा आपके ट्वेल्थ के मार्क्स के बेस पर और ये स्टेट टू स्टेट वेरी करेगा। तो आपको आपकी स्टेट की कट ऑफ में आना होगा, तभी आपको रिटन एग्जाम के लिए बुलाया जाएगा, क्योंकि कोविड चल रहा है इस वजह से सिर्फ 10,000 कैंडिडेट को बुलाया जा रहा है रिटन एग्जाम के लिए। तो आपको ट्वेल्थ के बेस पर शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। रिटन टेस्ट जब आपका होगा तो वो हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में आएगा। इसमें चार सेक्शन होंगे, इंग्लिश, साइंस, मैथ और जीके के।
ये ट्वेल्थ लेवल का आपका सिलेबस रहने वाला है और हमने इसके लिए अलग से वीडियो बना दिया है। ऊपर आई बटन में आ रहा होगा या फिर आप हमारे चैनल पर सर्च कर लेना, आपको मिल जाएगा। इसके अलावा आप join Indian navy dot G O V dot in website पर जाके वहाँ से भी देख के ऑनलाइन अपना सिलेबस डाउनलोड कर सकते हैं और उसको पढ़ सकते हैं। पेपर आपका एक घंटे का आएगा और जिस दिन आपका पेपर होगा उसी दिन शाम को आपका पीएफटी भी रहेगा, यानी रिटन एग्जाम और फिजिकल आपका एक ही दिन रहने वाला है। सुबह एग्जाम होगा, शाम को होगा आपका फिजिकल, और फिजिकल के लिए रिटन एग्जाम का रिजल्ट का वेट नहीं किया जाएगा। तो जो दस हज़ार कैंडिडेट हैं जो बुलाए जाएंगे कट ऑफ मार्क्स के बेस पर, उनको सुबह अपना एग्जाम देना है और शाम को अपना फिजिकल देना है। फिजिकल में क्या क्या आएगा वो आप देख लीजिए। फिजिकल में सोलह सौ मीटर की आपकी रेस होगी, सात मिनट में क्वालिफाई करनी है, बीस स्क्वाट्स होंगे यानी उठक बैठक होंगी और दस पुशअप्स होंगे, और ये आप अपने रिस्क पर करेंगे। ये दोनों चीज़ें आप कर लेंगे, उसके बाद ही आपको आगे की कार्रवाई में शामिल किया जाएगा। मेरिट लिस्ट की बात करें तो टॉप छह सौ कैंडिडेट को बुलाया जाएगा फाइनल ज्वाइनिंग के लिए, जिसमें आपका बाद में मेडिकल रहेगा और मेडिकल में जो कैंडिडेट पास हो जाएंगे उनको ही I N S Chilka पर एनरोल किया जाएगा। तो पाँच सौ वैकेंसी है, छह सौ कैंडिडेट को बुलाया जाएगा डबल ए के लिए मेडिकल के लिए। वहीं एस एस आर में दो हज़ार वैकेंसी है और पच्चीस सौ कैंडिडेट को बुलाया जाएगा मेडिकल के लिए और उसके बाद आपको ज्वाइन कराया जाएगा। एक चीज़ और हम आपको बता दें, डबल एस आर यानी एस एस आर की जो भर्ती है वहाँ पे आपकी स्टेट वाइज मेरिट लगेगी, यानी आपको स्टेट वाइज कट ऑफ के हिसाब से बांटा जाएगा। वहीं डबल ए की जो भर्ती है वहाँ पर ऑल इंडिया मेरिट आपकी लगेगी। तो डबल ए की जो पाँच सौ वैकेंसी है वहाँ पर आपकी ऑल इंडिया मेरिट लगेगी, वहाँ स्टेट की बाध्यता नहीं है। वहीं एस एस आर के लिए आपकी स्टेट वाइज कट ऑफ लगेगी और स्टेट वाइज ही इसकी भर्ती आती है, स्टेट वाइज ही इसकी वैकेंसी आती है। बात कर लेते हैं मेडिकल स्टैंडर्ड की। मेडिकल के लिए कम से कम हाइट है एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर, आपका वजन और आपकी चेस्ट हाइट के अकॉर्डिंग होनी चाहिए। कम से कम पाँच सेंटीमीटर का चेस्ट में फुलाव होना चाहिए। आपकी मेंटल बॉडी हेल्थ अच्छी होनी चाहिए और आप में कोई भी डिफॉर्मिटी न हो। जो कैंडिडेट मेडिकल में पास हो जाएंगे उनको ही फाइनली ज्वाइन कराया जाएगा। और जब आप I N S Chilka पर जाएंगे मेडिकल के लिए तो वहां पे अगर आप फिट पाए जाते हैं आपको ज्वाइन कराया जाएगा। अगर आप फेल हो जाते हैं मेडिकल में, अनफिट हो जाते हैं, तो आपको I N S Nivarini, Chilka और कल्याणी विशाखापत्तनम, इन पे इक्कीस दिन के अंदर अपील करनी होगी रिव्यू मेडिकल बोर्ड के लिए। रिव्यू मेडिकल बोर्ड आपका बैठेगा, उसमें अगर आप पास हो जाते हैं तो आपको ज्वाइन कराया जाएगा, नहीं तो आप बाहर कर दिए जाएंगे। जब आप मेडिकल के लिए आएँ तो कानों से वैक्स, दांतों से टार्टर साफ करके आएँ। बात कर लेते हैं विजुअल स्टैंडर्ड की, आई साइट आपकी कितनी होनी चाहिए। तो विदाउट ग्लासेज छः बाई नौ तक अलाउ है, विद ग्लासेज ये हो जाए छः बाई छः, यानी आपकी आंख छः बाई छः होनी चाहिए कंप्लीटली। अगर आपकी किसी आंख में छः बाई नौ तक है वो भी अलाउ किया जाएगा, लेकिन छः नौ से ज़्यादा आंख की जो साइट है, आपकी आई साइट है, वो अलाउ नहीं की जाएगी। टैटू की बात करें तो टैटू शरीर के कुछ हिस्सों पर अलाउ है, जैसे हाथ के भीतर की साइड में, वो भी नॉन सैल्यूटिंग लिम्ब पर, और इसके संबंध में Indian Navy का निर्णय ही सर्वमान्य रहेगा। बात कर लेते हैं अब training की। training आपकी बाईस वीक की रहने वाली है, एसएसआर की बेसिक ट्रेनिंग होगी आईएनएस चिल्का पे, उसके बाद प्रोफेशनल ट्रेनिंग रहेगी, इसी तरीके से डबल ए की रहने वाली है। ये फरवरी 2022 में आपकी शुरू हो जाएगी आपकी 22 वीक की ट्रेनिंग। डिस्चार्ज एज अनसूटेबल, ये टर्म बहुत आता है। तो जब आप ट्रेनिंग कर रहे होंगे और आप अगर ट्रेनिंग के दौरान अनसूटेबल पाए जाते हैं, आपको बाहर कर दिया जाएगा। चाहे आप फिजिकल में फेल हो जाते हैं या फिर आप एग्जाम में फेल हो जाते हैं, आपको बाहर कर दिया जाएगा। इनिशियल एंगेजमेंट की बात हम कर लेते हैं तो आपको डबल ए जो वाले जो हैं यानी आर्टिफिशियल अप्रेंटिस वाले, उनको 20 साल के लिए नौकरी पर रखा जाएगा। वहीं एसएसआर को 15 साल के लिए नौकरी पर रखा जाता है। अब बात कर लेते हैं आपको ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरना है। तो आपको फॉर्म भरना है join Indian navy dot G O V dot in की वेबसाइट से, आपका यहीं से फॉर्म भरा जाएगा। और जो भी डॉक्यूमेंट आप अपलोड करेंगे वो आपको ओरिजिनल भी लेके आने होंगे सभी स्टेज में। जैसे आपका रिटर्न एग्जाम होगा तब, इसके अलावा आपका मेडिकल होगा तब आपको ये लेके आने होंगे। इसके अलावा एक फॉर्म का प्रिंट आउट निकलवा के अपने पास सुरक्षित रख लेना, इसकी भी जरूरत पड़ सकती है। और फॉर्म आपके 16 अक्टूबर से लेके 25 अक्टूबर तक भरे जाने हैं। हालांकि अभी वेबसाइट चालू नहीं हुई है, एक दो दिन में हो जाएगी तो इसकी लास्ट डेट भी बढ़ जाएगी। तो आप join Indian navy dot G O V dot in website को रेगुलरली देखते रहें और अपना फॉर्म जैसे ही अपडेट हो जाए आप अपना फॉर्म भर दें। फॉर्म भरने के लिए पहले आप लॉगिन करना, अगर आपने लॉगिन नहीं कर रखा है यानी आपने रजिस्ट्रेशन नहीं कर रखा है तो पहले रजिस्ट्रेशन करना, फिर लॉगिन करना, फिर अप्लाई करना। फॉर्म भरने के बाद सबमिट करना और उसका प्रिंट आउट निकलवा के अपने पास सुरक्षित रख लेना। फोटो जो भी आप अपलोड करें वो अच्छी कंडीशन में होने चाहिए। कुछ और चीज़ें हम आपको बता देते हैं। मोबाइल फ़ोन या कम्युनिकेशन डिवाइसेज एग्जाम सेंटर पर अलाउ नहीं है। आप फॉर्म भरने के लिए लास्ट डेट का वेट न करें, कोई भी मिसबिहेव न करें, यानी आप फॉर्म भरने में कोई गड़बड़ न करें और जब एग्जाम सेंटर पर जाएँ तो सभ्यता का परिचय दें। इसके अलावा आप मल्टीपल एप्लीकेशंस फिल ना करें। एक चीज़ और हम आपको बता दें कि डोमिसाइल सर्टिफिकेट जहाँ के आप मूल निवासी हैं, जहाँ से आपको जारी हुआ है, वही आपका होना चाहिए। अगर आप रॉन्ग इन्फॉर्मेशन देते हैं मूल निवास के बारे में तो आपका कैंडिडेचर निरस्त कर दिया जाएगा। जब आप एग्जाम के लिए आएंगे तो बहत्तर घंटे से ज़्यादा पुरानी ना हो ऐसी आप कोविड नाइन्टीन की रिपोर्ट लेके आएंगे। तो कोविड नाइन्टीन की रिपोर्ट भी आपको लेके आनी है जब आप एग्जाम के लिए आएंगे तब। लास्ट डेट है 25 अक्टूबर। साथ ही ये थी जानकारी Indian Navy ने जो भर्ती निकाली है डबल ए एस एस आर फरवरी दो हज़ार बाईस बैच के बारे में, उसके बारे में हमने आपको बताया। 2500 वैकेंसी है, 500 डबल ए की और एस एस आर की आई है 2000। ट्वेल्थ पास आप होने चाहिए पीसीएम के साथ, या फिर फिजिक्स Chemistry/Biology हो या फिर फिजिक्स Chemistry कंप्यूटर हो। डबल ए के लिए फिजिक्स Chemistry मैथ में 60% होना जरूरी है। एसएसआर के लिए ऐसी कोई बाध्यता नहीं है। साथियों, मैं उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप नए हैं हमारे चैनल पर तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ मिलती है सही जानकारी को सरल भाषा में। धन्यवाद।